नीतिस कुमार के एंडिये में शामिल होने पर एंसीपी चीफ शरत पवार की प्रतिक्रिया बोले भविश में जनता उन है बिहार में मुख्यमति नीतिस कुमार ने महा गटवंदन से किनारक कर एक बार फिर एंडिये का दामन थामा है इसी बीच इंडिया गटवंदन में शामिल तमाम राजनितिक पार्टियों के निताओं की प्रतिक्रिया आ रही है NCP प्रमुक शरतपवार का कहना है कि पटना में जो कुछ भी हुआ इतने कम समय में ऐसे इस्तिती पहले कभी नहीं देखी गई मुझे याद है कि नीतिस कुमार नहीं फोन किया था सर्थपवार ने कहा कि पटना के सभी गेर बीजेपी दल उनकी भूमका भी ऐसी ही थी लेकिन पिछले 10-15 दिनों में ऐसा क्या हुआ कि उन्हों ने इस विचारधारा को छोड़ दिया और आज बीजेपी में शामिल हो गए और सरकार बना ली पिछले 10 दिनों में ये ऐसा नहीं लग रहा था कि वह ऐसा कोई कदम उठाएंगे इसके प्रीद वह बीजेपी के खिलाफ भूमका निभा रहे थी अचानक क्या हुआ पता नहीं लेकिन बाविश में जनता हुना है उनकी भूमका के लिए सबक जरूर सिखाएगी सहयोगी की राय अलग है तो इसमें समस्या क्यों होनी नीतिस कुमार के एंडियर में शामिल होकर फिर से मुख्वंतरी पत्की सपत लेने पर न्सिपी के कारकारी अद्देख शुप्रिया सुले का कहना है कि यह हमारे लिए सबस्ट रूप से निरासा जनक है क्योंकि वह भारत के एक बड़े नेता है लेकिन यह लोकतंत्र है और हर किसी को मैसुस करने कादिकार है सेज भारत परवार अच्छों ने रहेगा हम सिर्फ एक संगठन के रूप में नहीं अगर एक सहयोगी की राय अलग है तो इसमें समस्या क्यों होनी चाहिए नौवी बार बिहार के मुख्यमंत्री बनी नीतिश कुमार बिहार में तमाम सियासी अटकलों पर विराम लगाती है नीतिश कुमार ने बीजेपी की साथ मिलकर सरकार बनाई है रही बार के मुख्यमंत्री नीतिश कुमार ने आठ मंत्रियों की साथ शपत ली हाला कि अभी उनके विभागों का बटवारा नहीं किया गया है आज उनके विभागों का बटवारा किया जा सकता है